जय हिंद साथियों, Rama math masti YouTube channel में आपका स्वागत है। चलिए दोस्तों, ले चलते हैं आपको Jharkhand Excise Constable का Math Practice Set दिखाते हैं। दिखाने से पहले आपको बता दें कि अगर आप रनिंग का तैयारी कर रहे हैं तो उसको करते करते आप 10 से 15 मिनट का वीडियो देख सकते हैं, ताकि आपको साथ साथ मैथ का भी तैयारी हो जाए और 10 में 10 क्वेश्चन आप वहाँ मैथ में सॉल्व करके आ जाएं। तो चलिए आपको लेट ना करते हुए दिखाते हैं एक से एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो Jharkhand Excise Constable के मैथ में आएंगे। चलिए दोस्तों, ये रहा आपके बीच question number one. Question number one बोलता है कि एक नगर की जनसंख्या 8000 है, ठीक है। यह पहली वर्ष में 10% तथा दूसरी वर्ष में 20% बढ़ती है। दो वर्ष बाद जनसंख्या कितनी हो जाएगी, ठीक है। ये क्वेश्चन बोल रहा, ये क्वेश्चन बोल रहा है। देखो यहाँ पे हम लोग इस ट्रिक का यूज़ करेंगे, सिंपल सा ट्रिक है। कह रहा है एक नगर की जनसंख्या कितनी है, 8000 है, ठीक है। अब बोल रहा है पहले वर्ष 10% की बढ़ोतरी होती है, 100 में 10% बढ़ेगा तो कितना होगा, 110। उसके बाद दूसरी वर्ष में 20% की बढ़ोतरी होती है, 100 में 20 होगा यानी कि 120 हो गया। अब इसको हम लोग क्या करेंगे कि काट देंगे, ये जीरो से ये जीरो कट गया, ये जीरो से ये कट गया, ये दोनों जीरो से यहाँ दो जीरो कट गया। अब आप देखिए कि यहाँ बच गया 80 गुना ग्यारह गुना बारह, ठीक है। अब इसको इसमें गुना करेंगे तो कितना आएगा, 880 गुना बारह, बारह में जीरो से जीरो, बारह आठ छियानवे छः, बारह आठ छियानवे और नौ कितना हो जाएगा, 105, ठीक है, 105 यानी 10,560 हो जाएगी। क्या क्वेश्चन बोल रहा था, बोल रहा था कि एक नगर की जनसंख्या 8000 है, यह पहली वर्ष में 10% तथा दूसरी वर्ष में 20% बढ़ती है, दो वर्ष बाद जनसंख्या कितनी हो जाएगी। तो दो वर्ष बाद जनसंख्या 8000 से बढ़ करके 10,560 हो जाएगी, ठीक है। ये आपका ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर है। चलिए आपको दिखाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए दोस्तों, ये रहा आपके बीच question number two. Question number two बोलता है कि ए और बी की आयु का अनुपात तीन अनुपात चार है, उनकी आयु का योग 28 वर्ष है, तो ए की आयु ज्ञात कीजिए। चलिए हम लोग ट्रिक का यूज़ करते हैं और सॉल्व करते हैं। ए और बी की आयु, ए और बी दो पर्सन हैं जिनका आयु का अनुपात दिया हुआ है तीन अनुपात चार, ठीक है। उसकी उनकी आयु का योग, ये जो अनुपात में दिया ये दोनों आयु का योग ऐड करेंगे तो क्या आएगा, सेवन। आयु का योग कितना है, 28 के बराबर है। एक यूनिट बराबर अट्ठाईस बटा सात करेंगे सात चौका अट्ठाईस, एक यूनिट बराबर फोर। अब यहाँ बोला है ए की आयु ज्ञात कीजिए, तो यहाँ ए कितना है दिया हुआ है थ्री, तो थ्री में फोर से मल्टीप्लाई कर देंगे यानी कि एक यूनिट बराबर चार, तो यहाँ तीन यूनिट बराबर कितना होगा, चार गुना तीन यानी कि बारह। ये जो बारह आपका आया ये ए के आयु का अनुपात है। यहाँ पे अगर पूछ देता कि बी की आयु का अनुपात क्या होगा, तो बी की आयु का अनुपात क्या होगा, यहाँ चार यूनिट है, ठीक है। तो यहाँ एक के चार, एक यूनिट बराबर चार, तो चार यूनिट बराबर कितना हो जाएगा, चार चौका सोलह। ये जो बी का आयु का अनुपात है वो सोलह हो जाएगा। चलिए दिखाते हैं आपको नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए दोस्तों ये रहा आपके बीच question number three. Question number three आप ध्यान से देखेंगे, क्वेश्चन बहुत आसान क्वेश्चन है। देखिए बोल रहा है कि छियालीस सौ रुपये की एक स्कूटर खरीदता है, कोई आदमी है जो छियालीस सौ रुपये का एक स्कूटर खरीदता है, ठीक है, और इसकी मरम्मत पर चार सौ रुपये खर्च कर देता है, ठीक है, चार सौ रुपया खर्च करता है। यदि वह स्कूटर को अंठावन सौ में बेचता है तो उसका लाभ प्रतिशत ज्ञात कीजिए। आपको बता दें कि अगर वह छियालीस सौ रुपया में स्कूटर को खरीदता है, मतलब कॉस्ट प्राइस छियालीस सौ रुपया लगाता है, ठीक है, और इसकी मरम्मत कराने में चार सौ रुपया और लगा देता है, तो टोटल कितना हो गया इसका cost price, total cost price हो गया इसका पाँच हज़ार रुपया, ठीक है। यदि वह स्कूटर को अंठावन सौ रुपया में बेचता है, यानी सेलिंग प्राइस उसका अंठावन सौ है, ठीक है, तो बोल रहा है तो उसका लाभ प्रतिशत ज्ञात कीजिए। अब आपको बता दें कि कॉस्ट प्राइस मतलब कि पाँच हज़ार, टोटल पाँच हज़ार रुपया उसको लगा खरीदने में, और अंठावन सौ में बेचता है तो उसको कितना का लाभ होता है, आठ सौ रुपया का लाभ होता है। अब आठ सौ रुपया का लाभ होता है तो लाभ प्रतिशत पूछ रहा है, ठीक है, क्या पूछ रहा है, प्रॉफिट प्रति परसेंट। और प्रॉफिट परसेंट जो जितना लाभ होता है वो ऊपर लिखते हैं, और हमेशा लाभ कॉस्ट प्राइस पर ही निकाला जाता है। तो कॉस्ट प्राइस कितना है, पाँच हज़ार गुना क्या कर लेंगे, प्रतिशत निकाल रहे हैं तो सौ, ये दो जीरो से ये दो जीरो और ये एक जीरो से ये जीरो, और यहाँ पाँच से अस्सी सोलह बार में सोलह पच्चे अस्सी, यानी सोलह प्रतिशत उसको कितना फायदा होता है, उसको सोलह प्रतिशत फायदा होता है। कैसे, छियालीस सौ रुपया में वो लेता है स्कूटर को, चार सौ रुपया और लगाता है मरम्मत कराने में, यानी कि उसका टोटल खर्च कितना हो गया, पाँच हज़ार रुपया खर्च हो गया, और वो स्कूटर को बेचता है अंठावन सौ में, ठीक है, तो आठ सौ का उसको प्रॉफिट होता है। तो प्रॉफिट परसेंट निकालने के लिए बोल रहा था कि कितना प्रतिशत उसका लाभ हुआ, तो यहाँ पे सोलह प्रतिशत लाभ हुआ, जो कि ऑप्शन नंबर आपको यहाँ डी दिख रहा है वो सही है। चलिए दिखाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए दोस्तों ये रहा आपके बीच question number four. Question number four कहता है कि किसी आयत का परिमाप छप्पन सेंटीमीटर और लंबाई पंद्रह सेंटीमीटर, किसी आयत का परिमाप छप्पन सेंटीमीटर और लंबाई पंद्रह सेंटीमीटर, तो उस आयत का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, उस आयत का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। चलिए हम लोग इसको सॉल्व करते हैं। बोल रहा है किसी आयत का परिमाप, हम लोग आयत का परिमाप P इक्वल टू जानते हैं two into L plus B होता है, ठीक है।
अब यहाँ पे देखिए कि परिमाप कितना दिया हुआ है, छप्पन दिया हुआ है इक्वल टू टू, एल का वैल्यू लंबाई दिया हुआ है पंद्रह प्लस बी पता नहीं है, ठीक है। इससे हम लोग बी निकाल लेंगे, इससे इसको काटेंगे अट्ठाईस, यानी अट्ठाईस इक्वल टू पंद्रह प्लस बी, अट्ठाईस माइनस पंद्रह इक्वल टू बी, आठ में से पाँच गया तीन, दो में से एक, यानी बी का वैल्यू आपका आ गया तेरह सेंटीमीटर, ठीक है। बी का वैल्यू आ गया आपका तेरह सेंटीमीटर। अब यहाँ पे पूछ रहा है आयत का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। आयत का क्षेत्रफल एरिया इक्वल टू होता है L into B. Area equal to L का वैल्यू आपको पता है पंद्रह सेंटीमीटर और बी का वैल्यू यहाँ थर्टीन सेंटीमीटर, यानी कि तेरह पच्चे पैंसठ, तेरह एकम तेरह और छः उन्नीस, एक सौ पंचानवे सेंटीमीटर इसका क्षेत्रफल आ जाएगा आयत का, जो कि ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी दिख रहा है वो राइट आंसर है। चलिए दिखाते हैं आपको नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए दोस्त, ये रहा आपके बीच question number five. Question number five बहुत आसान क्वेश्चन है, लग, लग रहा होगा कि थोड़ा सा हार्ड है, लेकिन कोई हार्ड नहीं है। दिखाते हैं आपको, इस ट्रिक का यूज कीजिए और सॉल्व कीजिए। बोल रहा है कि शेषफल ज्ञात कीजिए। क्या ज्ञात कीजिए? शेषफल। अब ये चार के पावर एक सौ अट्ठाईस दिया हुआ है, ठीक है, और उसके बटा में दिया हुआ है पाँच। हम लोग इसको क्या कर लेंगे, चार के पावर दो के पावर लिख सकते हैं चौंसठ, चौंसठ दूना एक सौ अट्ठाईस गुना में पावर, ये गुना में है पावर, फिर वही हो जाएगा बटा में पाँच। अब इसको क्या करेंगे कि चार के पावर दो यानी कि चार चौका सोलह और सोलह के पावर चौंसठ बट्टा फाइव, इसको इसमें भाग देंगे तो कितना बार में जाएगा, पाँच तिया पंद्रह, एक शेष बच गया, एक के पावर चौंसठ हो गया बट्टा में पाँच, ठीक है। एक के पावर चौंसठ को हम एक लिख सकते हैं, एक, एक के पावर कितना भी हो वो एक ही होता है, ठीक है। यानी कि आपको पाँच से डिवाइड करने पर एक शेषफल एक बच गया, ठीक है। ये आपका रिमाइंडर शेषफल बच गया, ठीक है, जो कि ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर है। चलिए दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आपको ये सेशन बहुत अच्छा लगा होगा और Jharkhand Excise Constable आपको ये बहुत हेल्पफुल वीडियो है, तो आप इसको ज़रूर पूरा देखें। Thank you.